दोस्तो इस सफेद रंग के मगबरे को ताज महल कहा जाता है इसे बनवाया गया था मुगलों के पाचवे बादशाह शाहजान ने अपनी चहती बेगम मुम्ताज महल की याद में मगर क्या यही इनकी पैचान है? क्या शाहजान केवल कला, इमारते और मगबरे के ही धनी थे? जी नहीं, शाहजान का नाम मुगल इतिहास के उस दौर में दर्ज है जिसे गोल्डन एरा अफ मुगल इंपायर कहा जाता है और यह गोल्डन एरा महस बड़ी बड़ी इमारतों के निर्मान से नहीं बनता इसके लिए जरूरी होती है सही राजनेतिक सूजबूच आज का यह वीडियो शाहजान के इसी राजनेतिक सूजबूच पर आधारित है तो ज़्यादा देर न करते हुए शुरू करते है दो बायोग्राफी ओफ शाहजान पाच जनवरी 1592 के दिन आज के पाकिस्तान लाहूर में शाहजान का जन हुआ इनका पूरा नाम मिर्जा शाहबुद्दीन बेक महम्मद खान खुर्रम था ये अपने पिता जहांगिर के चौथे बेटे थे मुगल इंपरर जहांगिर की बात की जाए तो उन्हें कुल मिलाकर 20 बीविया थी उनमें से सबसे एहम थी मानबाई, जगत गोसाई और महरुनिसा मानबाई से इन्हें एक बेटा हुआ था जिसका नाम था खुसरो इसके बाद जो दूसरी बीवी थी, जगत गोसाई उससे भी इने एक बेटा ही था जिसका नाम था कुर्रम और यही है शाहजहान वैसे जहांगिर के और भी बेटे थे लेकिन इतिहास में बस इन दोनों का ही नाम फेमस है खुर्रम और खुसरो तो दोस्तो ऐस अरली स्टेज अगर मैं खुर्रम का नाम लू तो आप समझ जाना कि ये शाह जहान है शाह जहान एक टाइटल था जो बाद में जहांगिर द्वारा खुर्रम को दिया गया खुर्रम बच्पन से ही अपने दादा जी और तब के बाद शहा अकबर के लाड़ ले थे अकबर इनसे इतने प्रभावित थे कि उन्होंने जहांगिर के बजाए खुर्रम को ही अगला बादशा बनाने का सोच लिया था कहते हैं कि उन्होंने खुर्रम को एड़ाउट कर लिया था और उनकी जिम्मेदारी उनकी दूसरी बेवी रुकेया बेगम को सौपी थी लेकिन ये बस खुर्रम के लिए नहीं था उनका सोतेला भाई खुसरो भी उनके साथ था ये इसलिए हो रहा था कि अगबर जहांगिर को अपना आने वाला बादशा मानने को तयारी नहीं थे क्योंकि उनकी हरकते ही कुछ ऐसी थी शराप पीते हुए उन्हें ना दिन का हुश रह था और ना रात का अगबर ने अपने बाकी दो बेटे मुराद और दानियाल को तो पहले ही खोया था ऐसे में नाउमीद जहागिर से कोई उमीद भी नहीं की जा सकती थी लियाजा खुसरो और खुर्रम को उसके पास रहने देना टक्त की बची कुछी उमीद भी खोना था बस इसी रीजन की वज़े से अगबर ने अपने दोनों पोते को एडप्ट कर लिया था रुकईया बेगम की देखरेक में दोनों ने युद्ध कोशल और पढ़ाई लिखाई सीख ली थी 1605 में हुई अकबर की मौत के बाद खुर्रम यानि शाहजान रुकईया बेगम के गार्डियनशिप से आजाद हो जाते हैं और वापस चले जाते हैं अपनी सगी मा जगत गोसाई के पास मगर उनका सोतेला भाई खुसरो अपनी दादी का मूबोली मा रुकईया बेगम को कभी नहीं छोड़ता है क्योंकि उसके हिसाब से बादश्या अकबर के जाने के बाद एक वही थी जो उसे तक्त पर बिठा सके लेकिन he was completely wrong क्योंकि बादश्या अकबर के जाने के बाद उनकी जो बेटे थे जहांगीर वो तक्त हट्याने में सफल हो गए थे इसी बीच खुश्रो और जहांगीर के बीच लड़ाया भी हुई जिसका रिजल्ट जहांगीर के पक्ष में गया ऐसे में खुर्रम जो की शाहजान है he played the role of middle man कि भाई अभी भाई और पिताजी एक दूसरे के साथ लड़ रहे हम बैठके वस तमाशा देखते है आगे चलकर जहांगीर द्वारा खुसरो को रास्ते से हटा देने के बाद indirectly खुर्रम यानि शाहजान का काम आसान हो जाता है क्योंकि obviously आने वाले बादशाह अब वही बनेंगे मगर ये काम इतना भी आसान नहीं था क्योंकि जहांगीर की second in command नूरे जहा शाहजान को कत्य पसंद नहीं करती थी नूरे जहांगीर की बीस्वी और सबसे चहिती बेगम थी आगे चलकर वो समय भी आया जब वो जहांगीर के एकदम बराबर हो गई ऐसा कहा जाता है कि जो शाही फर्मान हुआ करते थे उसमें जहांगीर के साथ साथ नूरे जहा की भी मोहर लगाई जाती थी तो इसी से आप समझ सकते हैं कि नूरे जहा मुगल पॉलिटिक्स में किस तरह से involved थी ऐसे में नूरे जहा के साथ दुश्मनी खुर्रम यानी शाह जहान को बहुत ही महंगी पढ़ने वाली थी खैर, at a younger age खुर्रम वाज जॉइन्ड मुगल आर्मी, वे गजब के वारियर थे इसकी जलक मेवाड के युद्ध में दिखाई पढ़ती है जहांगीर द्वारा खुर्रम को मेवाड विजए के लिए भेजा गया था एक साल के कठोर युद्ध के बाद खुर्रम वास सक्सेस टू कैप्चर दी मेवाड ये इतिहास में पहली बार हुआ था कि मेवाड भी अब मुगल टेरिटरिक का हिस्सा बन चुका था वहाँ के ततकाल इंशासक राना अमर सिंग एक कंडिशनल सरेंडर करते हुए मुगलों के साथ संधी कर लेते हैं 1615 में किये इस कारणामे की वज़य से खुर्रम जहांगीर के दिल में बहुत बड़ी जगा बना रहे थे इसके बाद 1616 में उन्हें दक्खन में भेजा गया ये वही समय था जब जहांगीर ने उन्हें शहाजान के नाम से नवाजा शहाजान एक Persian word है जिसका मतलब होता है King of the world अपने एक साल के दक्खन अभियान के बाद शहाजान वाज रिटर्न टू दे देली उनका दक्खन अभियान भी सफल रहा ऐसे में he became very important noble in the Mughal Empire कहा जाता है कि दक्खन विजे के बाद जहांगीर उनसे इतना खुश थे कि उन्होंने बाकाइदा शहाजान के लिए एक टक्त बनवाया जो बिलकुल बादशा के करीब होता था साथी साथ उन्हें बीस हजार का मनसब भी दिया गया उनका बादशा के इतने करीब आना नूरे जहा को खटक रहा था नूरे जहा की बात की जाये तो वो एक विद्वा थी जिससे 1611 में जहांगीर ने शादी कर ली थी वैसे में विदावट एनी रॉयल बैगराउंट इतनी उचाईयों पर पहुचना वाकई में काभीले टारीफ था वैसे मुगल इंपायर में इसका एक भाई भी सर्व कर रहा था जिसका नाम था आसफ खान आसफ खान की जो बैटी थी अरजुमन वो आगे चलकर शाहजान की बीवी मनी अरजुमन को ही हम मुम्ताज महल के नाम से जानते हैं बस इनी रिष्टों के चलते अट इनिसील स्टेज नूरे जहा और उसका भाई आसफ खान मुगल इंपायर के एडमिस्टेशन में इंटर कर पाये थे मगर आगे चलकर नूरे जहा इसका फाइदा अपने मतलब के लिए उठाएगी ऐसा किसी ने नहीं सोचा था खेर अब नूरे जहा की जो बेटी थी उसकी शादी हुई थी शाह जहान के छोटे भाई शहरियार से ऐसे में शहरियार was the son-in-law of नूरे जहा लियाजा नूरे जहा हमेशा से ही जहांगीर के बाद शहरियार को ही गद्धी पर बैठाने के फिराक में थी ऐसे में वो बार-बार जहांगीर को इस बात के लिए मनाया करती थी अब चहिती बेगम के शब्दों को भला कौन तोड़े और वैसे भी जहांगीर अपने अयाशी भरे जीवन से ही बहुत खुश थे लियाजा उन्हें इस बात से कोई फरक नहीं पढ़ रहा था कि अगला बादशा कौन बने अब पूरी डिसिजन पावर लगबग नूरे जहा के पासी थी ऐसे में शाह जहान को एक पल के लिए भी दिल्ली छोड़ना मतलब तक्त गवाना था क्योंकि उनके जाने के बाद नूरे जहा किसी भी तरह जांगिर के कानों में उनके किलाब जहर भर कर शेहर यार को अगला बादशा घोशित कर सकती थी लियाजा शाह जहान ये सोचते हैं कि कब तक मैं यू भीगी बिल्ली की तरह बैठा रहा हूँ क्यों न मैं दुश्मन के वार करने से पहले एक काउंटर अटेक करके उन्हें घुटने पर ला दू ऐसे में वे अपनी खुद की आर्मी बनाते हैं ये समय था 1623 का जब एक तरफ थी शाहजान की फोज तो दूसरी तरफ थी जहांगीर और नूरे जहा की फोज ये चोटा सा सक्सेशन वार बलोजपूर में लड़ा गया जिसमें अल्टिमेटली शाहजान हार गए थे आने वाले चार साल शाहजान के लिए एक्जाईल कंडिशन में भी थे जहावे चुपते चुपते अपने पिता और सौतेली मा नूरे जहाप पर वार करते जा रहे थे मगर उनकी ये बगावत कभी सफल नहीं हो पाए अलाबाद में हुई एक फाइनल बैटल में हारने के बाद शाहजान सरेंडर कर देते हैं जहागे चलकर वे अपने पिता जहांगीर से माफी भी मांगते हैं ऐसे में जहांगीर अपना बड़ा दिल रखकर उन्हें माफ कर देते हैं लेकिन पिच्चर अभी बाकी था 1627 में हुई जहांगीर की मौत के बाद वजीर आसिफ खान जो शाहजान के ससुर थे उन्होंने शाहजान को गदी पर बैठने के लिए डारेक्ली सपोट किया पहले तो वो इंडारेक्ली उनकी मड़त कर रहे थे मगर अब जहांगीर की मौत के बाद ही बिकेम मोर एक्ट्व उन्होंने सबसे पहले सारे नोबल्स को काबू मिलिया और सबकी रजामंदी से शाहजान को बादशाब बना दिया शाहजान के गदी पर बैठते के साथ ही उन्होंने अपनी सौते लीमा नूरे जहा को कैद में डाल दिया और बाकी बचे सबको मौत के घाट उतारा जिन लोगों को मौत की सजा दी गई उनमें उनका भाई शेहरियार बतीजे डावर और गशफ्स और कई अन्य दर्बारी शामिल थे दोस्तों तक तैसी चीज है जो अपनों के ही खून से हाथों को रंगीन बनाती है शाहजान भी इसी से बादशाब बने थे ये था शाहजान के बादशाब बने तक का सफर अब जानते हैं उनके शासन काल के बारे में कुछ एवेडेंसे के मुताबिक शाहजान के दोर में 1648 आते आते मुगल आर्मी एश्या की largest आर्मी बन चुकी थी कहा जाता है कि शाहजान के कारेकाल में लगबग 10 लाग से भी ज्यादा पैदल सेनिक, धनूरदर और तोपची हुआ करते थे साथी साथ एक लाग से भी ज्यादा नोबल्स दर्बार में सर्व कर रहे थे यह वो समय था जब इंडिया वाजर रीज सेंटर आफ आर्ट, क्राफ्ट और आर्किटेक्चर एक ब्रिटिश एकोनॉमिस एंजूस मेडिसन के मुताबिक उस समय भारत की जीडिपी यानि ग्रॉस टोमेस्टिक प्रोड़क्ट बाइद दशन साथ प्रतिशत था जहाँ यह चायना को पचाड़कर दुनिया की लार्जिस्ट एकोनॉमिस बन गया था वार केमपेनिंग के साथ साथ शहाजहान के दर्यादिली के किस्से भी मशूर है 1630 और 1632 के मद्द में क्रॉफ फेलियूर की वज़े से दखन, गुजरात और खान देश में भयानक आकाल पड़ गया था ऐसे में वहाँ 20 लाग से भी ज्यादा लोग भूग की वज़े से मर गये थे हालत इतनी खराबती कि दुकानदारों ने कुटों का मास थक बेचना शुरू कर दिया था 37 आटे में हड्डियों का चूरा मिलाया जा रहा था वैसे इस बात में कितनी सच्चाई है इसका अध्यान करना थोड़ा जरूरी है लेकिन ये बात तो बिलकुल सच थी कि इस महाभीशन अकाल ने दखन, गुजरात और खान देश की पूरी तरह से कमर तोड़ दी थी ऐसे में शाजान एक मसीहा बनकर इन लोगों की मदद करने आगे बढ़ते हैं कहा जाता है कि उन्होंने इन पीडितों को आकाल से बचाने के लिए मुफ्त में लंगर शुरू किया जहां लाकोठन खाना पकाया जाता था शाजान की successful military campaigns में से सबसे एहम थी डखन में मौझूद अहमद नगर, गोलकोंडा और बीजापूर को अपने कबजे में लेना सबसे पहले 1632 में शाजान वास कैप्चुर्ड दौलातबाद फोर्ट वहां मौझूद हुसेन शाह को घुटनों पर लाकर अब निजाम शाही के सुल्तान हुसेन शाह को पानी पिलाने के बाद बला उनकी क्या मजाल ऐसे में इन 1635 को गोलकोंडा और 1636 में बीजापूर मुगल सल्तनत के सामने सरेंडर का देते हैं हाला कि सारे war campaign का श्रेयर शाहाजान के बेटे औरन जेप को देना चाहिए क्योंकि at that time he was the commander of मुगल आर्मी इस victory के बाद शाहाजान became the great emperor of मुगल empire मगर रिधियास गवा है जो उपता है वो डूपता भी जरूर है 22 जनवरी 1666 का वो दीन जब शाहाजान ने अपने ही कैत खाने में आखरी सांस ली यह अपने आखरी समय में कैद खाने में कैसे थे इसकी चर्चा हम औरंग जेब वाले वीडियो में करेंगे क्योंकि यही वो शक्स था जिसने शाहाजान को कैद में डाला था तो यह थी कहानी मुगल सल्तनत के पाचवे बाद शाहाजान की जाते जाते एक आसान सा सवाल दोस्तों शाहाजान के बाद गदी पर बैठा था औरंग जेब लेकिन क्या आपको पता है कि शाहाजान कभी भी औरंग जेब को उनके बाद गदी पर बैठाना नहीं चाहते थे उनकी नजर में वो बस एक ही इंसान था जो आगे चल कर उनका ये तक्त समालने की काबिल्यत रखता था ऐसे में उस इंसान का नाम क्या था? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे वैसे अगला वीडियो भी उन पर ही है तो चलिए वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इसे लाइक कर अपने दोस्तों में शेर करना ना भूले और हाँ आपको अगर मेरा काम और मेरा नरेशन अच्छा लगता है तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर देना मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे किसी historical और interesting topic को लेकर तब तक के लिए धन्यवाद